मैं हूं लोकेश चौरसिया, आप देख रहे हैं Vardaan Express. Vardaan Express की इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको बताएंगे कि मध्य प्रदेश में नए मुख्यमंत्री का ऐलान हो चुका है और डॉ.मोहन यादव को नया मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया है, जिनका शपथ ग्रहण समारोह 13 दिसंबर को होने वाला है और भोपाल के लाल परेड मैदान में इसको लेकर तैयारियां की जा रही हैं। और इसी बीच हम आपको Vardaan Express की इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि डॉ.मोहन यादव कौन हैं, कहाँ के रहने वाले हैं, इसके अलावा उनकी शिक्षा दीक्षा कहाँ की है, साथ ही उनके परिवार में कितने सदस्य हैं, पूरा डिटेल से हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे और बताएंगे कि आखिरकार मोहन यादव का जन्म कब हुआ। तमाम चीज़ों को लेकर Vardaan Express की इस वीडियो में बने रहिए ताकि इस अहम जानकारी से आप वंचित न रह पाएं और यहाँ पे डॉ.मोहन यादव के बारे में आप सब कुछ जान सकें। लेकिन उसके पहले हम आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में सोमवार को विधायक दल की बैठक हुई और विधायक दल की बैठक में सर्वसम्मति से यहाँ पे यह फैसला लिया गया कि उज्जैन के रहने वाले डॉ.मोहन यादव को मध्य प्रदेश का नया मुख्यमंत्री बनाया जाए। इसके अलावा दो उप मुख्यमंत्री भी बनाए गए हैं और यहाँ तमाम चीज़ों को लेकर भोपाल में सोमवार के दिन लगातार राजनीतिक गलियारों में हलचल बनी रही। मीडिया भी वहां पर यहाँ पर्याप्त देखी गई। तो कुल मिला के पूरे देश की मीडिया की नज़र भोपाल में थी। इसके अलावा राजनीतिक गलियारों में भी इसी बात की चर्चा थी कि आखिरकार कौन होगा मध्य प्रदेश का नया मुख्यमंत्री। और यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से हम आपको डॉ.मोहन यादव के बारे में परिचय बताने वाले हैं, तमाम चीज़ें बताने वाले हैं, घर परिवार से लेकर शिक्षा दीक्षा तक की तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलेगी। लेकिन उसके पहले यहाँ पे रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के उस पार आपको सीधे बताएंगे कि आखिरकार डॉ.मोहन यादव कौन है, कहाँ के रहने वाले हैं, क्या है उनका परिचय।
इस खबर के प्रायोजक हैं हेमा एल्युमिनियम एंड प्लाई। हमारा पता new Chandpura industries area, Panna road, Chhatarpur.
Break के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Vardaan Express की इस वीडियो में। तो Vardaan Express की इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको बताने वाले हैं कि आखिरकार डॉ.मोहन यादव कौन हैं, जिन्हें मध्य प्रदेश की नई कमान दी गई है। अब आप जान लीजिए कि यहाँ पे डॉ.मोहन यादव कौन हैं। उज्जैन दक्षिण विधानसभा सीट से विधायक हैं। उनका जन्म 25 मार्च 1965 को हुआ था और पिता का नाम पूनम चंद्र यादव है। मोहन के दो बेटे हैं, एक बेटी है। मोहन यादव की पढ़ाई की बात करें तो उन्होंने एमबीए, एलएलबी के साथ पीएचडी भी की है। साथ ही उनका परिवार कारोबार एवं कृषि पर निर्धारित है। उनके अलावा इसके अलावा उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद उज्जैन में नगर मंत्री रहे हैं और 1986 में विभाग प्रमुख की भी अहम जिम्मेदारी निभाई है। और यहाँ पे वर्ष 1988 में वे एबीवीपी मध्य प्रदेश में प्रदेश सह मंत्री और राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य रहे। उन्नीस सौ नवासी और 90 में परिषद की प्रदेश इकाई में प्रदेश मंत्री और सन उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में परिषद के राष्ट्रीय मंत्री रह चुके हैं। उन्नीस सौ तिरानवे से पंचानवे तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस में उन्होंने उज्जैन में बेहतर काम किया और नगर के सह खंड कार्यवाहक रहे। इसके अलावा यहाँ पे उन्नीस सौ छियानवे में खंड कार्यवाहक और नगर कार्यवाहक की जिम्मेदारी निभाई है। संघ में सक्रियता की वजह से मोहन यादव को उन्नीस में भाजयुमो प्रदेश समिति में अपनी जगह मिली और उन्नीस में उन्होंने पश्चिम रेल बोर्ड की सलाहकार समिति में सदस्य भी रह चुके हैं। इसके बाद उन्होंने संगठन में रहकर अलग अलग पदों पर काम किया है। 2004 से 2010 के बीच वह उज्जैन में विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, जिसमें उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा भी प्राप्त था। 2011 से 2013 के में मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विभाग निगम का भोपाल में अध्यक्ष बनाया गया, जिसमें कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी मिला हुआ था। पहली बार 2013 में वह विधानसभा चुनकर गए और 2018 में भी वह पार्टी पर उन्होंने भरोसा, पार्टी ने उन पर भरोसा किया और पुनः वह जीतकर विधानसभा पहुँचे। 2020 में जब वह बीजेपी की सरकार बनी तो मोहन यादव को मंत्री बनाया गया था, यानी कि उच्च शिक्षा मंत्री के पद से आसीन किया गया और डॉक्टर मोहन यादव को मंत्री पद पर आसीन किया गया था। 41 वर्ष तक संघर्ष करने के बाद अब उन्हें मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री की कमान मिली है। माधव विज्ञान महाविद्यालय के छात्र राजनीति से शुरुआत करने वाले डॉक्टर मोहन यादव पार्टी में कई पदों पर रहने के बाद उन्हें मंत्री बनाने का मौका मिला और कई बार वह अपने बयानों को लेकर भी प्रदेश की राजनीति की चर्चा में रहे। डॉक्टर मोहन यादव उन्नीस सौ बयासी में माधव विज्ञान महाविद्यालय छात्र संघ में सह सचिव और उन्नीस सौ चौरासी में माधव विश्वविद्यालय में महासंघ के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो ऐसे में डॉक्टर मोहन यादव मध्य प्रदेश में कई पदों पर आसीन रह चुके हैं। उन्हें शिवराज सरकार के समय पर मंत्री बनी भी बनाया गया था, जिसमें उच्च शिक्षा मंत्री का पद दिया गया था। और अब मध्य प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव को एक बड़ी जिम्मेदारी मिली है और भाजपा आलाकमान ने भरोसा करते हुए डॉक्टर मोहन यादव को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया है, जो 13 दिसंबर को शपथ लेने वाले हैं, जिसको लेकर भाजपा में तैयारियाँ जोरों पर हैं। लाल परेड मैदान में यहाँ पे शपथ ग्रहण समारोह होगा। तो आपने इस वीडियो में जाना कि आखिरकार डॉक्टर मोहन यादव कौन हैं और किस तरीके का उनका परिचय है। पिता से लेकर तमाम जानकारी हमने आपको बताई है और परिवार से जुड़ी हर बात बताई गई है। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पर अपना सुझाव दीजिए और वीडियो पसंद आए तो अन्य लोगों तक शेयर कीजिए ताकि इस महत्वपूर्ण जानकारी से सभी लोग रूबरू हो सकें और कोई भी वंचित ना रहे। फिलहाल Vardaan Express के इस वीडियो में इतना ही। आप अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए और देखते रहिए Vardaan Express.